Hello guys, welcome to my YouTube channel Jojas Study. आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज की क्लास में हम class 10th की मैथ्स की Exercise 12.1 करा रहे थे, ठीक है। तो इसके पहले तीन क्वेश्चन हो चुके हैं, बाकी बचे हुए क्वेश्चन को हम आज कवर कराएंगे। तो चलिए शुरू कर देते हैं आज की क्लास।
तो ये है हमारा चौथा क्वेश्चन। ये क्या कह रहा है हमसे, भुजा सात सेंटीमीटर वाले एक घनाकार ब्लॉक के ऊपर एक अर्धगोला रखा हुआ है। अर्धगोले का अधिकतम व्यास क्या हो सकता है? इस प्रकार बने ठोस का प्रष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या करना है, इसका प्रष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो इन्होंने क्या बताया है, ये क्या है, ये जो बॉक्स बना हुआ है ये घन है, इसके ऊपर क्या रखा हुआ है, एक अर्धगोला रखा हुआ है, ठीक है। तो प्रष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो प्रष्ठीय क्षेत्रफल में क्या आएगा, इसका ये वाला फलक आएगा, ये वाला फलक आएगा, मतलब पूरे इसके सारे फलक आएंगे। पर इस वाले फलक में क्या होगा, जैसे कि ये ऊपर वाला जो हिस्सा है घन है तो सारे के सारे हमारे वर्ग हैं, पर इस पे क्या रखा है, इस तरीके का एक गोला रखा हुआ है। अब गोला रखा है तो हमारा सिर्फ ये वाला हिस्सा आएगा और इधर का ये वाला हिस्सा आएगा जहां पर हमारा गोला बना हुआ है। अब गोले इस ये वाला जो हिस्सा है, ये इसको हम अलग कलर से आपको दिखा देते हैं। ये वाला हिस्सा जो है इसमें नहीं आ रहा है, तो इतना हिस्सा जो है वो हमें घन के क्षेत्रफल में से माइनस करना पड़ेगा और ये हमें अर्धगोले का भी क्षेत्रफल लेना पड़ेगा। कुछ इस तरीके से हमें इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं कि हमें लिखना क्या होगा। तो इन्होंने क्या बताया है, भुजा जो है इसकी कितनी है, सात सेंटीमीटर है। तो हमने यहाँ पे भुजा जो है वो सात सेंटीमीटर लिख दी है, ठीक है। भुजा हमने सात सेंटीमीटर लिख दी। ये सारा हम रफ कर देते हैं, नहीं तो नेक्स्ट टाइम जब हम आपको पढ़ाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। ये सारा चीजें हम रफ कर देते हैं, अब करते हैं, ठीक है। तो हमने क्या बताया, ये घन की भुजा जो है सात सेंटीमीटर। अब घन की भुजा सात सेंटीमीटर है तो ये वाली भुजा भी हमारी कितने होगी की होगी, सात सेंटीमीटर की होगी। मतलब ये जो हमारा आ, ये जो अर्धवृत्त है इसका व्यास जो है वो हमारा कितने का बनेगा, सात सेंटीमीटर का बनेगा। अगर हमें व्यास पता है तो त्रिज्या आसानी से निकल सकती है, ठीक है। इसकी ऊंचाई भी सात सेंटीमीटर की होगी, इसकी चौड़ाई भी सात सेंटीमीटर की होगी, क्योंकि ये घन है तो इसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सारा का सारा जो होगा वो हमारा सात सेंटीमीटर का होगा, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को लगाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा, हमें लिखना पड़ेगा भाई व्यास, हमें त्रिज्या निकालनी पड़ेगी ना, इस वजह से हमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अर्ध।
गोले का व्यास। तो इन्होंने क्या देकर रखा है, अर्धगोले का व्यास जो है सात सेंटीमीटर देके रखा है, ठीक है। और तो हम यहाँ पे लिख देंगे इसलिए अर्धगोले की त्रिज्या, ठीक है। तो त्रिज्या हमारी कैसे निकल के आ जाएगी, त्रिज्या वो जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, आर बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारा किसका आधा होता है, व्यास का आधा होता है, और व्यास को हम डी बोलते हैं, डी अपॉन टू या व्यास बटे दो, ये भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। व्यास बटे में दो बराबर व्यास हमारा सात है, बटे में दो कर देंगे तो सात बटे दो सेंटीमीटर आ जाएगा। इसको हम ऐसे ही रखेंगे, अभी दशमलव में चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। अब हमारी त्रिज्या निकल के आ गई। अब इन्होंने कहा ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यही बोला है ना। तो हम क्या करेंगे भाई, ठोस में हमारा क्या क्या आ रहा है, एक तो घन आ रहा है, तो हम लिखेंगे घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया, और साथ में हमारे पास क्या है, एक अर्धवृत्त है, तो अर्धवृत्त का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। और अर्धवृत्त में हम ये वाला हिस्सा थोड़ी ना लेंगे, ये हिस्सा तो छिप जाएगा ना, इसलिए इस वाले हिस्से को हम नहीं लेंगे, तभी हम यहाँ पे सिर्फ वर वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ले रहे हैं, जो कि क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर होता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे अर्ध गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, ये हो गया। अब हमें क्या माइनस करना है, हमने तो पूरा पूरे घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल लिया है, पर पूरे घन में से ये वाला हिस्सा जो है वो हमें घटाना है। अब ये क्या है, एक वृत्त के आकार में है, अर्धगोला ऐसा ही तो होता है, इस तरीके से होता है, तो मतलब ये जो हिस्सा होता है एक वृत्त के आकार का होता है, तो वृत्त का हमारा क्या क्षेत्रफल होता है, तो वही हमारा यहाँ पे लिख दिया जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे माइनस वृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे सारे फॉर्मूले लिख देंगे। हमारे घन का क्षेत्रफल क्या होता है, इसको अलग कलर से लिख दे ताकि आपको फॉर्मूले अलग से साफ साफ दिखते रहे, ठीक है। तो और हम आपको बता देते हैं कि भाई ये जो है हमारे अदर चैनल है, ठीक है। यहाँ पे हमारे सभी क्लासेस की मैथ्स पढ़ाई जाती है। यहाँ पे स्पेशली सिक्स क्लास की साइंस और मैथ्स पढ़ाई जाती है। यहाँ पे सेवन क्लास की मैथ्स और साइंस पढ़ाई जाती है। यहाँ पे एट्थ क्लास की मैथ्स और साइंस पढ़ाई जाती है। स्पेशली हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम की मैथ्स और साइंस पढ़ाई जाती है। अगर जिसकी मैथ्स कमजोर है वो उस चैनल पर जा सकता है। और ये है हमारा ऐप जहाँ पे आपकी सारी की सारी बुक्स मिलेंगी और उनके सोल्यूशन मिलेंगे। और ये जो हम आपको पढ़ा रहे हैं ये सोल्यूशन भी वहाँ पे बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, ठीक है। हमारा ऐप जो है बिल्कुल फ्री है, किसी तरह का कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है। आप फ्री में बुक्स पढ़िए, सोल्यूशन लीजिए, ठीक है।
तो भाई घन का क्षेत्रफल हमारा क्या होता है? घन का क्षेत्रफल होता है हमारा सिक्स ए स्क्वायर। अर्धगोले का क्षेत्रफल होता है हमारा टू पाई आर स्क्वायर. ठीक है, हम इसका नीचे वाला हिस्सा नहीं ले रहे हैं, इसलिए ये हमारा टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और वृत्त का क्षेत्रफल होता है हमारा पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल टू पाई आर स्क्वायर, वृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई आर स्क्वायर. अब ये भी पाई आर स्क्वायर है, ये भी पाई आर स्क्वायर है, तो टू पाई आर स्क्वायर में से हमारा एक पाई आर स्क्वायर जब घट जाएगा तो हमारा क्या बचेगा? प्लस का पाई आर स्क्वायर बचेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे six A square plus pi R square. अब हम सारी वैल्यूज जो है वो लिख देंगे। चाहे तो आप यहाँ पे एक और बात लिख दो, घन की भुजा। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे घन की भुजा बराबर, भुजा को ए से डिनोट कर देंगे और बराबर हो जाएगी सात सेंटीमीटर। ठीक है, तो यही हमारा सिक्स आ गया। घन की भुजा हमारी कितनी थी? सात था, सात का स्क्वायर है तो हमने सात गुणे में सात लिख दिया। चाहे तो स्क्वायर भी लगा सकते हो। पाई की वैल्यू हमारी होती है बाईस बटे सात और आर जो है हमने कितना निकाला था? सात बटे दो निकाला था, स्क्वायर था तो हमने दो बार इसको इस तरीके से लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, सात से सात को काट देंगे और दो से इसको काट देंगे, ग्यारह दूनी बाईस होता है। अब हमारा कुछ भी कटने वाला है तो आंसर होगा नहीं, हमारा कुछ भी नहीं कटेगा। तो हम इन तीनों की गुणा कर देंगे तो छह सत्ते बयालीस और बयालीस सत्ते हमारा हो जाएगा दो सौ सत्तानवे चौरानवे। ठीक है, बयालीस सत्ते हो जाएगा हमारा दो सौ चौरानवे, इतना हो गया। अब हम ग्यारह सत्ते सतहत्तर करेंगे, ठीक है, सतहत्तर और बटे में दो, जिसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, इसको हम यहीं पे लिख लेते हैं दो सौ चौरानवे और इसको हम दशमलव में चेंज करेंगे तो हमारा हो जाएगा दो तिया छह और दो सत्ते चौदह हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा, एक बच जाएगा तो पंचे दस, अड़तीस दशमलव पांच आ जाएगा। कितना आ जाएगा? अड़तीस दशमलव पांच। अब हम इन दोनों को जोड़ देते हैं तो ये हो जाएगा हमारा दशमलव में पांच और इधर क्या हो जाएगा आठ और आठ चार हमारा हो जाएगा बारह। ठीक है, एक हासिल हो जाएगा, फिर नौ और तीन हो जाएगा हमारा दस ग्यारह बारह, बारह में एक जोड़ेंगे हो जाएगा हमारा तेरह। ठीक है, फिर हमारा तीन, दो में एक हासिल जोड़ जाएगा, हो जाएगा तीन। इस तरीके से हमारा आंसर जो है वो कितना आ रहा है, हमारा आंसर आ रहा है दो सौ बत्तीस दशमलव में पांच। अब ये क्या है, क्षेत्रफल है हमारा, ठीक है, और इन्होंने यूनिट सेंटीमीटर की दी है तो ये हमारा हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। बस यही हमारा जो है वो फाइनल आंसर आ गया है। ठीक है, इस तरीके से हमारा आंसर क्या आ जाएगा, तीन सौ बत्तीस दशमलव पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। ये पूरे घन का आय वो वक्र प्रष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है हमारा पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन जो है वो हमसे क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं एक घनाकार ब्लॉक एक ब्लॉक के एक फलक को अंदर की ओर काट कर अर्धगोलाकार गड्ढा इस प्रकार बनाया गया है कि अर्धगोले का व्यास घन के किनारे के बराबर है। ठीक है, शेष बचे ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। मतलब अब हमारे पास क्या क्या हिस्सा आ रहा है, हमारे पास जो हिस्सा आ रहा है ये वाला आ रहा है, इधर का ये आ रहा है, इधर का ये वाला हिस्सा आ रहा है, इधर से ये वाला हिस्सा जो है वो आ रहा है। ठीक है, और इसके चारों तरफ की फलकें आ रही हैं, अंदर से हमारा एक अर्धवृत्त है। ठीक है, इतनी सारी चीजें जो है वो हमको मिल रही हैं। तो सीधा सीधा हम इसमें क्या करेंगे, हम घन का, इन्होंने क्या कहा है, शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि इन्होंने घन की भुजा क्या दी है। तो इन्होंने घन की भुजा जो है वो दी ही नहीं है, कोई भी भुजा नहीं दी है। जब कोई भुजा इन्होंने हमको दी नहीं है तो हम क्या करेंगे, इसकी भुजा ए मान लेंगे, इसकी लंबाई भी ए, इसकी चौड़ाई भी ए और इसकी ऊंचाई भी है। अब ये ऊंचाई है, अब इन्होंने कहा है कि जो इसके अंदर अर्धवृत्त बना है, अर्धगोलाकार बना है, वो इसकी फलक को छू रहा है। ठीक है, फलक को काट के ही बनाया गया, मतलब इसका व्यास भी हमारा कितना हो जाएगा, ए ही हो जाएगा। ठीक है, अब हम लिखना स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे घन की भुजा। ठीक है, तो घन की भुजा हमने क्या मानी है, यहाँ पे चाहे तो आप लिख लो माना घन की भुजा जो है वो हमारी ए है। ठीक है, तो इस हिसाब से हमारे अर्धगोले का व्यास भी क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो हम त्रिज्या आसानी से निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिख देंगे इसलिए अर्धगोले की त्रिज्या, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे अर्ध गोले की त्रिज्या। तो अर्धगोले की त्रिज्या हमारी क्या हो जाएगी, ए बटे में दो। अब दोनों चीज हमें पता चल गई। ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे ठोस, या शेष इन्होंने वर्ड यूज किया है तो शेष भी हम लिख लेंगे, ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल।
ठीक है, तो प्रष्ठीय क्षेत्रफल की बात की है तो इसमें क्या क्या हिस्सा आ रहा था, एक तो पूरा घन आ रहा था, पूरे घन में से ये वाला हिस्सा जो है, ये इसमें ये वाला पाई आर स्क्वायर, ऊपर वाला गोला जो हमारा बन रहा है उसको गायब करना है। जैसे कि ऊपर जो हमारा इस तरीके से स्क्वायर बना है, इसमें से हमने अर्धवृत्त निकाला है, तो ये गोला वाला हिस्सा गायब हो गया, तो हमारे पास क्या हिस्सा आ रहा है, ये हिस्सा आ रहा है। ठीक है, अब ये वाला हिस्सा जो है वो पूरा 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 गायब हो गया है, ऊपर से अंदर से ये हिस्सा गायब है। ठीक है, तो इतनी चीज जो है वो हमारे पास आ रही है। ठीक है, तो अब फॉर्मूले के रूप में इसको कैसे लिखा जाएगा ये जरा हम देख लेते हैं। ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और साथ में गोले का क्षेत्रफल ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा माइनस कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे खोखला हिस्सा बना हुआ है इसलिए ये हिस्सा माइनस हो जाएगा। अब क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, अब हम घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखेंगे जो कि होता है सिक्स ए स्क्वायर, और गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है टू पाई आर स्क्वायर, और गोले का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. ये टू पाई आर स्क्वायर है, ये पाई आर स्क्वायर है, पिछले क्वेश्चन की तरह टू पाई आर स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर घट जाएगा, ये हमारा सिक्स ए स्क्वायर रहेगा और घटकर हमारा आ जाएगा पाई आर स्क्वायर. दो बड़ा था इसके पास प्लस था इसलिए प्लस का पाई आर स्क्वायर आ गया। ठीक है, अब हम सिक्स ए स्क्वायर लिखेंगे ही, पाई की वैल्यू हम रखने का कोई मतलब ही नहीं बनता है क्योंकि हमें भुजा तो पता ही नहीं है, तो पाई को पाई ही रहने दो। आर की जगह पर हमारा आर हमने निकाला था ए बाई टू, आर की जगह पे ए बाई टू लिख देंगे डबल बार में, क्योंकि स्क्वायर है ना तो इसको हम दो बार इस तरीके से लिख देंगे। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर जो है वो हमारा कॉमन हो जाएगा, इधर भी ए स्क्वायर है इधर भी ए स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो हमारा क्या बचेगा, इधर का सिक्स बच जाएगा और ये हमारा पाई बच जाएगा और ये दो दूनी हमारा कितना हो जाएगा चार, बटे में चार बच जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा आंसर। और इसकी यूनिट तो इन्होंने दी नहीं थी, जब यूनिट दी नहीं होती है तो हम क्या लिखते हैं, वर्ग इकाई लिखते हैं, और ये लिखना जरूरी होता है, नहीं तो एक दो नंबर जो है वो आपके फालतू में कट जाएंगे पूरा क्वेश्चन सॉल्व होने के बाद। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। इस तरीके से क्वेश्चन पांच जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम करेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले एक बार फिर हम आपको उससे बताना चाहते हैं, ये हमारा ऐप है NCERT books and solution. Play store में जाइएगा, इस चैनल का नाम डालिएगा, तुरंत आ जाएगा। चाहे तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां से डाउनलोड कर लेना, आपकी सारी बुक्स मिल जाएंगी, उनके सोल्यूशन मिल जाएंगे बिल्कुल फ्री में।
तो ये है हमारा छठा क्वेश्चन। ये कह रहा है दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है जो दोनों सिरों पर एक अर्ध गोला लगा हुआ है। आकृति को देखिए, पूरे कैप्सूल की लंबाई 14 एम एम है और उसका व्यास 5 एम एम है। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है ज्ञात करना है। यहाँ पे आपको एक आकृति दिख रही है जहाँ पे एक कैप्सूल दिखाया गया है। इन्होंने कहा ये बेलन के आकार का है, तो अगर इसमें इस तरीके से इसके साइड में तो अर्धगोले निकाल देते हैं। इन्होंने कहा है कि ना ये एक अर्धगोले के आकार का है, ठीक है, अर्धगोले, इसमें दो अर्धगोले लगे हुए हैं। अब हमने इसको इस तरीके से जब किया है तो हमको यहाँ पे साफ साफ दो अर्धगोले नजर आ रहे हैं, ठीक है। पहला अर्धगोला जो है ये है और दूसरा अर्धगोला जो है वो हमारा ये है, ठीक है। और बीच में हमारा क्या हो जाएगा, बेलन हो जाएगा। तो ये आकृति दो अर्धगोले और एक बेलन को मिलाकर बनाई गई है। इसकी टोटल लंबाई चौदह एम एम है और इसका जो चौड़ाई जो है पांच एम एम की दी गई है। इसका मतलब इसका व्यास जो है पांच एम एम का है, ठीक है। और अगर व्यास पांच एम एम का है तो ये वाली हिस्सा भी हमारी कितने की हो जाएगी, त्रिज्या के बराबर हो जाएगी। तो सबसे पहले तो हमें त्रिज्या निकालनी चाहिए। इसकी त्रिज्या, व्यास पता है तो त्रिज्या को हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बेलन तथा अर्धगोले की त्रिज्या, क्योंकि बेलन में भी त्रिज्या होती है ना, ठीक है। तो हम यहाँ पे दोनों की त्रिज्या ही हमारी सेम होगी, तो इसलिए बेलन का भी नाम लिखेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बेलन तथा अर्ध गोले की त्रिज्या, ठीक है। ये क्या होती है, त्रिज्या जो होती है वो आर होती है, वो व्यास का आधा होती है। व्यास को हम डी कहते हैं, व्यास का आधा होती है। और व्यास हमारा कितना दिया गया, पांच एम एम का दिया गया है, तो पांच बटे दो, जिसको हम क्या कह सकते हैं, दो दशमलव में पांच एम एम मिलीमीटर हमारी ऊंचाई। अब त्रिज्या जो है वो हमें पता चल गई। अब हमें बेलन के लिए two pi R, two pi R H formula होता है, एच हमें निकालना है, मतलब बेलन की ये जो ऊंचाई है, ये जो बेलन की जो कुल ऊंचाई है वो हमें निकालनी है। एच हमारी कैसे निकलेगी, अब ये भी त्रिज्या है और ये भी त्रिज्या है। अब त्रिज्या ये हमारी दो दशमलव पांच है, इधर भी दो दशमलव पांच है। अब टोटल हमें पता है, तो टोटल में से इधर का दो दशमलव पांच, इधर का दो दशमलव पांच को जब हम हटा देंगे तो ये वाली हमें ऊंचाई जो है पता चल जाएगी। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बेलन की ऊंचाई, ठीक है, बेलन की ऊंचाई, जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, एच से डिनोट करते हैं। तो ये हमारी कैसे निकलेगी, हमारी कुल लंबाई कितनी है, चौदह एम एम की। चौदह एम एम में से हम क्या घटा देंगे, इधर का दो दशमलव पांच और उधर का दो दशमलव पांच, दोनों जोड़ के घटा देंगे। अब दो दशमलव पांच और दो दशमलव पांच को जब जोड़ेंगे तो पांच आएगा, मतलब चौदह में से जब पांच जाएगा तो नौ आएगा। ये हम इसकी यूनिट जो है मिलीमीटर में है, तो ऊंचाई भी हमें पता चल गई है कितनी आ गई है, नौ मिलीमीटर आ गई है।
अब 9 मिलीमीटर आ गई, ऊंचाई भी पता चल गई। अब हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। तो हम इन्होंने कहा है कैप्सूल जो है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल बताओ, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कैप्सूल का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो हमारा इसमें क्या है, दो अर्धगोले हैं, बेलन है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे दो अर्ध गोलों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस हमारा क्या है, बेलन है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो लिख देते हैं भाई बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। अब अर्धगोलों का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमारा क्या होता है, तो अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है pi r square, two pi r square. अब यहाँ पे हमारे पास दो अर्धगोले हैं तो हम दो से गुणा कर देंगे, यहाँ पे लिख देंगे two into two pi r square, और बेलन का होता है टू पाई आर एच। अब हमको यहाँ पे कॉमन क्या क्या दिख रहा है वो हम कॉमन ले लेते हैं। एक तो हमको दो कॉमन दिख रहा है, एक पाई कॉमन दिख रहा है और एक आर कॉमन दिख रहा है, ठीक है। इतनी चीजें कॉमन दिख रही हैं, तो यहाँ से एक दो चला गया, एक दो बच गया, पाई भी चला गया, एक आर चला गया, टू आर हो गया, और यहाँ पे हमारा टू पाई आर चला गया तो बचा क्या, एच बचा। इतनी चीजें बची हैं। अब सबकी वैल्यू जो है हम यहाँ पे रख देंगे, तो दो गुणे में हमारा पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू हमने क्या निकाली थी दो दशमलव पांच, ठीक है, ब्रैकेट लगा देंगे, टू आर, आर की वैल्यू हमारी क्या थी दो दशमलव पांच, एच जो है वो हमारा नौ निकल के आया, ठीक है, इतना आया था। अब हम क्या करेंगे भाई, इसको अगर कुछ कट पिट रहा उसको काट दो, फिलहाल हमारा यहाँ पे कुछ कट तो रहा नहीं है, ठीक है, कट रहा नहीं है तो हम क्या करेंगे, सब अभी इनको सॉल्व ही कर देंगे। तो बाईस दूनी हमारा क्या हो जाएगा, चौवालीस बटे में सात और गुणे में दो दशमलव पांच, और ये हमारा क्या हो जाएगा, दो दशमलव पांच दूनी हो जाएगा पांच, पांच में चार जब जोड़ेंगे, सॉरी पांच में नौ जब जोड़ेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, चौदह हो गया। अब हम क्वेश्चन को कहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं, आगे सॉल्व कर लें। हमारा क्या आया था, ये हमारा आया था चौवालीस बटे में सात गुणे में दो दशमलव पांच और गुणे में चौदह, यही है ना, एक बार चेक कर लो, बिल्कुल यही है, ठीक है। अब हम सात से काट देंगे, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, इतना आ गया। फिर से दो दशमलव पांच की जब दो से गुणा हुई हमारी कितनी आ गई, तो हमारा पांच आ गया, मतलब चौवालीस की किससे गुणा होगी हमारी, चौवालीस से हमारी पांच की गुणा होगी, ठीक है, पांच की गुणा होगी।
और अब हम पांच से जब गुणा करेंगे चौवालीस की तो हमारा कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा दो सौ बीस, ठीक है। पांच को बीस, पांच को बीस, तो बाईस, दो सौ बीस आ जाएगा, ठीक है। अब ये इसकी यूनिट इन्होंने क्या दी थी, एम एम दी थी, तो हम यहाँ पे एम एम स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। और ये हमारा क्या हो जाएगा, इस कैप्सूल का प्रष्ठीय क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा आंसर। तो ये क्वेश्चन जो है लग गया है, आप इसको यहाँ पे देख लीजिए। तो आ, आज की क्लास को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। अभी हमारे तीन क्वेश्चन बचे हुए हैं जिनको नेक्स्ट क्लास में कराएंगे। और क्लास पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।